Hello everyone, welcome back to my channel life of Rashmi. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो ये देखिए, आप लोग देख रहे होंगे कि मैं क्या कट कर रही हूँ और मैं पनीर कट कर रही हूँ। उसके क्यूब्स मतलब इस साइज़ के मैं कट कर रही हूँ। तो देखिए, आज मैं कोई vlog वगैरह SHARE नहीं कर रही हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ रेसिपी SHARE कर रही हूँ और वो है PANEER CHILLI की रेसिपी। तो ये देखिए, इस साइज़ के मैं पनीर के क्यूब्स जो मैं तैयार करके रख ली हूँ कट करके, और फिर ये उसमें एक, एक दो मिनट के लिए मैं पानी में डाल के रख दी थी, पनीर, पनीर में पानी डाल दी थी। और उसके बाद अब उसको मैं दूसरी प्लेट में खाली कर रही हूँ, है ना। तो हल्का मॉइस्चर इसमें आ गया है पनीर में। और उसके बाद फिर ये कॉर्नफ्लोर है, तो अब मैं पनीर में एक चम्मच करीब कॉर्नफ्लोर है वो अच्छे से फैलाऊंगी, उसमें डालूंगी ये लाल मिर्च पाउडर, है ना। ये तो मैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, आप चाहें तो तीखी वाली भी डाल सकते हैं अगर आप चाहें तो। और थोड़ा सा नमक, वो सब मैं करके डाल के फिर ये देखिए मैं इस तरह से उसको हाथ में मिक्स करनी ताकि पूरी चीज़ें हर पनीर में कोटेड हो जाएं, है ना। और मिक्स कर दी हूँ। उसके बाद फिर मैं गैस ऑन कर दी हूँ, उसमें कढ़ाई चढ़ा दी हूँ और कढ़ाई में मैं थोड़ा सा, इसमें थोड़ा ज़्यादा तेल लगेगा तो उसके मैं तेल डाल दी हूँ। और तेल जब थोड़ा अच्छे से गर्म हो जाएगा, क्योंकि हल्के गर्म में नहीं डालना, तेज तेल जब थोड़ा ज़्यादा तेज़ गर्म हो जाएगा उसके बाद फिर ना ये पूरे जो हम पनीर के क्यूब्स कट करके और उस, उसमें जो है सब मिक्स करके रखे हैं, मैदा और नमक और लाल मिर्च, तो ये डाल के अब इसको हमको अच्छे से फ्राई करना है। और इसको आप देखिएगा, एक तो ताज़ा पनीर है, ऊपर से ना ये थोड़ा सा चिपकने लगता है, तो इसको मैं इस तरह से कढ़ाई को उठा उठा के उसको हिला रही हूँ ताकि पूरा जो तेल है वो पनीर में चला जाए और पनीर चिपके नहीं। तो थोड़ा सा मतलब अपन को थोड़ा पेशेंस चाहिए और थोड़ा सा धीरे धीरे करना है, जल्दी जल्दी झारे झारा नहीं चलाना, नहीं तो फिर पनीर पूरे मिक्स हो जाएंगे, टूट जाएंगे। तो बस इस तरह से, और गैस की जो फ्लेम है वो हाई ही रहेगी, उसको लो नहीं करना है। और बस उसके बाद मैं फिर पनीर को ये देखिए फ्राई करके फिर मैं पनीर को निकाल ली हूँ और तेल को मैं थोड़ा सा कम कर दी हूँ। उसी कढ़ाई में जो तेल था उसको मैं कम कर दी हूँ। और इधर पे फिर मैं एक शिमला मिर्च लेके आऊँ। देखिए शिमला मिर्च मैं किस तरीके से काटती हूँ, ऊपर का फ्रंट वाला एरिया कट करके निकाल दी हूँ और उसके बाद जो अंदर का बचता है उसको देखिए कैसे चाकू से गोल करके उसको भी निकाल दी हूँ। और बस अब मैं इसको कट करूँगी। ये देखिए दो पार्ट कर ली हूँ। तो इसके बाद जो अंदर ये जो वाइट कलर का जो मोटा मोटा पोर्शन दिख रहा है ना, वो भी मैं चाकू की सहायता से मैं उसको भी निकालूँगी। ये देखिए इस तरह से, क्योंकि हमको बिल्कुल उसमें कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं रहना चाहिए शिमला मिर्च हमको। ये देखिए इस तरह की हमको शिमला मिर्च कट करना है, इसको भी निकाल दूँगी। जो दूसरे वाले में है ना, ये भी निकाल दूँगी अच्छे से। और उसके बाद फिर मैं शिमला मिर्च को अच्छे से, बहुत ज़्यादा छोट, चूँकि हम इसका PANEER CHILLI बना रहे हैं ना, तो बहुत ज़्यादा छोटा साइज़ नहीं करना है कट करके शिमला मिर्च की। तो देखिए अपने हिसाब से आप चाहें तो छोटा कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा छोटा इसमें रहता नहीं, चूँकि सब इसमें दिखना चाहिए इसलिए। तो देखिए इस तरह से शिमला मिर्च भी कट हो गई है और मैं एक प्याज ली हूँ और प्याज भी मैं कट कर दी हूँ। ये देखिए इस तरह से प्याज और शिमला मिर्च भी कट हो गई है। और मैं चार हरी मिर्च ली हूँ, धो के ले आई थी और उसको भी मैं ये देखिए कट कर ली हूँ। मैं बोली क्या पूरा पहले प्रिपेयर प्रिपेयर पूरा हो जाना चाहिए ना। तो कॉर्नफ्लोर रखा और ये जिंजर गार्लिक पेस्ट है, इसको भी मैं रख दी हूँ, इसको यूज़ करूँगी। और ये कॉर्नफ्लोर है, ये करीब एक सवा चम्मच मैं रखी हूँ और उसमें मैं तीन और थोड़ा सा और पानी डाली हूँ, तीन चम्मच और थोड़ा सा और। और इसको फिर अच्छे से मिक्स कर लेना, इसका जो घोल तैयार करना है, इसमें लम्स बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए, एक भी लम्स नहीं होना चाहिए। तो बस ये देखिए इस तरह से ये मैं घोल तैयार कर ली हूँ। देखिए बिल्कुल भी लम्स नहीं है। तो इसको भी तैयार करके मैं रख लेती, रख ली हूँ। और बस अब ये देखिए जो जो हमको सॉ, ये ग्रीन चिल्ली सॉस है, विनेगर है, सोया सॉस है और टोमेटो केचप, ये पूरे आइटम भी मैं पूरे ला के यहाँ पे रख दी हूँ। और ये देखिए थोड़ा सा अदरक भी कद्दूकस करके रखी थी। उसके बाद फिर मैं जो तेल कम करी थी ना उसी कढ़ाई में, उसको ऑन करके जब थोड़ा तेल अच्छा तेज़ हो गया है तो उसमें पहले अदरक जो कद्दूकस करके रखी थी वो डाल दी हूँ, फिर हरी मिर्च डाल दी हूँ। और उसके बाद फिर मैं जब थोड़ा सा एक वो हुई है उसके बाद फिर मैं प्याज डाल दी हूँ। और प्याज को थोड़ा सा करीब मेरे ख्याल से आधा मिनट करीब थोड़ा सा भूनूँगी, उसके बाद मैं उसमें शिमला मिर्च डालती हूँ। और देखिए हमको गैस की जो फ्लेम है ना उसको हाई ही रखना है, उसको हमको लो नहीं करना है, क्योंकि हमको ये सब ना बहुत अच्छे से पकाना नहीं है। अब ये जिंजर गार्लिक पेस्ट जो है वो मैं डालूँगी, अंदाज से करीब एक चम्मच डाली होंगी मैं। और बस इसको अब चलाते रहना है। गैस की फ्लेम हमको कम नहीं करना है, चूँकि हमको ये पकाना नहीं बहुत अच्छे से, सिर्फ इसको हल्का सॉफ्ट करना है, ताकि ये हमारे मुँह में जब हम खाएँ पनीर चिल्ली तो मुँह में ये सब आना चाहिए। तो बस ये देखिए थोड़ा सा हो गया। मैं मुश्किल से एक मिनट के लिए इसको ढकूँगी ताकि सॉफ्ट अच्छे से हो जाए। और बस एक मिनट के लिए ढक के मैं निकाल दी तो ये देखिए बहुत अच्छे से ये हो गया है। और बस अब इसमें मैं सब ये सॉस डाल दूँगी, जैसे सोया सॉस एक चम्मच, ये विनेगर है ये भी एक चम्मच डालूँगी, chilli sauce, green chilli sauce ये भी एक चम्मच डालूँगी, और टोमेटो केचप जो है वो मैं दो चम्मच करीब डाल दूँगी। क्या उसके बाद फिर हम बाद में भी डाल सकते हैं, जैसे हम खाएँगे तो हमको सॉस वगैरह और डालना है तो। और फिर अच्छे से इसको मिक्स कर दी हूँ। मिक्स करने के बाद इसमें जो कॉर्नफ्लोर का जो घोल तैयार करके रखी हूँ वो भी डाल दूँगी और फिर इसको अच्छे से चलाऊँगी और इसमें थोड़ा सा मैं पानी ऐड करूँगी, क्योंकि हम इसमें ज़्यादा ग्रेवी तो रहती नहीं ज़्यादा और ये थोड़ा सा थिक हो जाएगा, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। ये देखिए, बस इसके बाद ये मैं ये डाल दूँगी, पनीर डाल दूँगी और बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर दूँगी। ये देखिए, और बीच में मैं थोड़ा सा नमक भी डाल दी थी मसे, मसाले में, लेकिन वो शायद क्लिप मेरी हट गई है, ध्यान नहीं दे पाई हूँ। और उसके बाद फिर इसको थोड़ी देर तक पकाऊँगी, मुश्किल से एक एक डेढ़ मिनट तक। तो हमारी पनीर चिल्ली बनके तैयार हो गई है, बहुत सुंदर दिख रही है। ये देखिए, अब मैं उसको प्लेट में निकाल रही हूँ। तो अगर आप लोगों को ये रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा, COMMENT करके बताइएगा, SHARE कीजिएगा अपनी फैमिली में, फ्रेंड्स में। और जो लोग भी मेरे चैनल पर आज नए आए हैं या जिन लोगों ने मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग भी मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें जिससे कि नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच जाएंगी। ठीक है, तो फिर ये देखिए प्लेटिंग भी हो गई है, प्लेट हमारी पूरी तैयार है। ये देखिए आप लोग, बहुत अच्छी यमी लग रही है ना, बहुत ही टेस्टी बनी थी, बच्चे लोग खाए, सब लोग खाए। तो दिख भी बहुत अच्छी रही थी, आप लोग भी देखिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी दिख रही है, कलर वगैरह बहुत अच्छा आया है। तो ये देखिए आप लोग इसको एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा इस प्रोसेस से। और इसमें मैं कोई एक्स्ट्रा ज़्यादा बहुत सारे मसाले वगैरह मैं कुछ भी यूज़ नहीं करी हूँ, बिल्कुल सिंपल बनाई हूँ, सिंपल और टेस्टी बना है ये। जो PANEER CHILLI बनी है वो सिंपल है और बहुत ही टेस्टी बनी है। तो ये देखिए आप लोग भी टेस्ट करके बताइए कि कैसी है और फिर ट्राई ज़रूर करिएगा। इसकी कंसिस्टेंसी भी बहुत अच्छी है। और तो ठीक है, चलिए इस वीडियो का हम यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।